तो गाइज़ आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि आप Amazon Pay To Bank कैसे कर सकते हैं और Amazon Pay To Bank करके आप मिनिमम चार्जेस लगेगा और और आपके सेफली तरीका रहेगा, मतलब सेफ भी रहेगा। और अमेजोन से आप अपने जो पचहत्तर रुपये वाला पचास रुपये वाला गिफ्ट कार्ड है वो भी आप इसके अंदर परचेज करके अपने मतलब प्रॉफिट कर सकते हैं। तो आप कैसे कर सकते हैं, देखो सबसे पहले आपको अमेजोन पे के अंदर आपको एड मनी करना है एक रुपये, एक रुपये एड मनी करोगे तब आपको पचास रुपये वाला गिफ्ट कार्ड है वो मिल जाएगा। और उसके अंदर आपको पंद्रह सौ रुपये वाला आप गिफ्ट कार्ड परचेज करोगे तब आपको पचास रुपये वाला कैशबैक मिलेगा। और एक उसके अंदर या फिर आप ड्रीम इलेवन के अंदर तीन स्क्रैच कार्ड मिलते हैं रोजाना, या फिर आप ड्रीम इलेवन के अंदर आप एड मनी करेंगे, या फिर एम पी एल के अंदर एक रुपये, ड्रीम इलेवन पे पाँच रुपये या फिर एम पी एल में एक रुपये, वैसे आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना। वो भी आप एक रुपये से एड मनी करोगे तब आपको पचहत्तर रुपये वाला जो है स्क्रैच कार्ड है वो मिल जाएगा। और पंद्रह पंद्रह सौ रुपये का जब आप गिफ्ट कार्ड परचेज करेंगे तब हमारे को पचहत्तर रुपये कैशबैक अमेजोन की तरफ से मिलेगा। ये मैंने रिडीम कर रखा है ऑलरेडी। और एक तीसरा स्क्रैच कार्ड मिलता है आपको सेंड मनी करने पे, मतलब आप किसी को भी सेंड करोगे तब आपको चालीस रुपये वाला स्क्रैच कार्ड मिलेगा बारह सौ रुपये का गिफ्ट कार्ड परचेज करने के परचेज करने पर। तो ये मैंने इस तरह देखो ये सारे के सारे रिडीम कर रखे हैं, किस तरह आपको Amazon Pay To Bank करना है इस वीडियो के अंदर सब कुछ बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को पूरा का पूरा ध्यान से देखना। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इसके अंदर पंद्रह सौ रुपये वाला गिफ्ट का परचेज करने के लिए अप्लाई किया तो मेरे यहाँ भी पचहत्तर रुपये कैशबैक है दिखाई दे रहा है आपको। इस तरह देखो बैंक से मतलब जब भी हम पेमेंट करेंगे तब भी वैसे देख सकते हैं आप। और ये मेरे को आ रहा है कि एलिजिबल पचहत्तर रुपये आपको पंद्रह सौ रुपये गिफ्ट कार्ड परचेज करने पे आपको मिलेगा। और ये इस तरह का जो मतलब हमारे जो स्क्रैच कार्ड मिलते हैं उसके अंदर आपको कलेक्ट करके आपको ऑर्डर करने रहेंगे। ये तीनों स्क्रैच कार्ड आपको रोजाना मिलते हैं, इसके अंदर आप देख सकते हैं। और ये मेरे को पचहत्तर रुपये कैशबैक मिल भी गया है, मैंने पंद्रह सौ रुपये का गिफ्ट कार्ड परचेज किया, पचहत्तर रुपये कैशबैक मिल गया। और ये देखो, और ये पंद्रह सौ रुपये का गिफ्ट कार्ड था, और ये देख सकते हैं। और मैं अपने ट्रांजेक्शन दिखा रहा हूँ आपको। और ये दूसरा स्क्रैच कार्ड था, पंद्रह सौ का परचेज करेंगे पचास रुपये कैशबैक मिलेगा। और ये मेरे को पचास रुपये यहाँ पे शो कर रहा है कि इस तरह आपको कैशबैक मिलेगा इस गिफ्ट का परचेज करने के बाद। और ये मैंने एड मनी कर लिया दोनों को। और ये यह कैशबैक आपको दिखाई दे रहा है पचहत्तर रुपये और पचास रुपये। और यहाँ पे भी देख सकते हैं पचास रुपये, पचहत्तर रुपये, पचास रुपये। और ये तीसरा वाला, और ये दोनों आपको दिखाई दे रहे होंगे पचास रुपये, पचहत्तर रुपये कैशबैक। और ये बारह सौ रुपये वाला इस तरह आपको दिखाई देगा, देख सकते हैं आप। और ये इस तरह मतलब चालीस रुपये कैशबैक यहाँ पे जो गिफ्ट परचेज करेंगे तब आपको यहाँ पे शो भी करेगा इस तरह का। और ये मेरे ईमेल पे आ भी गया है। और उसके बाद देख सकते हैं कि आप यहाँ पे बारह सौ रुपये का मैंने एड मनी कर लिया इसके अंदर। एड मनी देखो ये तीनों स्क्रैच कार्ड मेरे को रोजाना मिल रहे हैं, पचास रुपये, पचहत्तर रुपये, चालीस रुपये और ये रोजाना। और यहाँ पे देख सकते हैं चालीस रुपये कैशबैक का मेरे को मैसेज भी आ गया है। और ये सारा का सारा बैलेंस है जो मैंने कर लिया इसके अमेजोन पे के अंदर एड मनी। एड मनी करने के बाद देख सकते हैं कि ये चौवालीस चौदह, चार हज़ार चार सौ चौदह रुपये यानी four hundred four Four thousand four hundred one fourteen इतना रुपये बैलेंस है मैंने चौदह मतलब चार हज़ार चार सौ चौदह रुपये। इस बैलेंस को हम क्या करेंगे, Amazon Pay To Bank करेंगे। बैंक कैसे करेंगे, इसके लिए आपको अमेजोन अमेजोन सेलर सेंट्रल का जो भी अपना अकाउंट होता है, जैसे अमेजोन डॉट इन का अकाउंट होता है, वैसा ही का वैसा ही अकाउंट होता है। वो आप देख सकते हैं कि इस तरह होता है वो। देखो इसके अंदर आपको लॉगिन करना है अमेजोन के जो भी अकाउंट और पासवर्ड है जो सेम से। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्रांजैक्शन भी आपको दिखाई दे रही होगी, इसके अंदर इस तरह ट्रांजैक्शन दिखती है। और इसका एक स्पेशल क्यूआर कोड होता है, मतलब जो कि अमेजोन यूपी होती है इस तरह की, देखो इस तरह की, इस तरह वाली ये मेरी जी यूपीआई दिख रही है आपको। इस यूपीआई का मैं क्यूआर कोड मतलब इसका सेटअप कर देता हूँ। जो हमारे मेरा भाई है वो है अमेजोन पे के जो मतलब डिलीवरी बॉय है, उसके पास आईडी है, उससे हम सेट आपकी जो यूपीआई उस पर सेटअप करके आपको एक क्यूआर कोड देते हैं। इस क्यूआर कोड पे आप जो भी पैसे ट्रांसफर करोगे जो आपको यहाँ दिखाई देगा अमेजोन सेलर सेंट्रल के अंदर, मतलब जैसे उसका और उसमें आपको गिफ्ट कार्ड बैलेंस है, कैश बैक, सारा का सारा बैलेंस है इसमें ट्रांसफेबल ट्रांसफर होता है। यहाँ पे बैलेंस आपको देख रहे हैं कि ये इस तरह ट्रांजेक्शन दिख रही है। अब मैं इसके अंदर आपको ट्रांसफ़र करके दिखाता हूँ। ये अपना क्यूआर कोड है और मैं इसके अंदर देखो अमेजोन से स्कैन किया और स्कैन करने के बाद जो मेरा क्यूआर कोड था वो मेरा का सारा सारा का सारा बैलेंस चौवालीस इक्कीस रुपये चार हज़ार चार सौ चौदह रुपये जो गिफ्ट कार्ड है और बाकी सात आठ रुपये वो अलग है, सात आठ रुपये अलग है। और इसमें देखो मेरा जो यू पी I D और मेरा नाम है वो भी आ गया और मैं इसके अंदर एक रुपये सेंड मनी करके आपको चेक करवा रहा हूँ। एक रुपये जैसे मैंने सेंड किया तो इस तरह सेंड होगा, इस तरह जो भी ऑर्डर I D वो सब कुछ आपको दिखाई देगी। और यहाँ पे देखो एक रुपये जो भी यहाँ पे आ भी गया है, देख सकते हैं आप। उसकी ऑर्डर आईडी भी मैच कर सकते हैं, लास्ट में फाइव टू है, इसके अंदर भी फाइव टू है, देख सकते हैं यहाँ पे अमेजोन रेफरेंस आईडी के अंदर। और इस बैलेंस को यहाँ पर आने के बाद देखो ये सारा का सारा बैलेंस इसके अंदर अब की बार सेंड कर देते हैं। अब की बार मेरे पास बैलेंस बचा है चौवालीस से तेरह रुपये और सात रुपये जो मनी है जो एड मनी की हुई वो भी इसके अंदर ट्रांसफर होती है, लेकिन वो हमारे को ये चौवालीस चौदह रुपये ही चौवालीस तेरह रुपये ही ट्रांसफर करना है। तो अब की बार हम सारा का सारा बैलेंस है जो मतलब वो गिफ्ट कार्ड वाला ट्रांसफर कर देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं अमेजोन पे का जो बैलेंस है वो ये JAYPAL SWAMI पर नाम भी आ रहा है, यू पी I D है और इसका स्पेशल क्यूआर कोड होता है, मतलब नहीं कि जो अमेजोन पे की यू पी I D, मतलब स्पेशल क्यूआर कोड से ही आप ये पेमेंट सेंड कर सकते हैं और मैक्सिमम इसकी कोई लिमिट नहीं है, जितना चाहो उतना। और देख सकते हैं ये जो चौवालीस तेरह रुपये में इसके सेंड मनी कर दिया, ये चौरानवे इसके अंदर जो भी ऑर्डर I D reference number है लास्ट का। और यहाँ पे देख सकते हैं कि चौवालीस तेरह रुपये मैंने कर दिया और अमेजोन की जो रेफरेंस I D वहाँ पे आपको दिखाई दे रही होगी, इसके अंदर आ गया। और ये हमारा पेंडिंग थोड़ी देर में ही सक्सेस हो गया, ये सक्सेस भी हो गया हमारा। और ये इस तरह देखो हमारे आ गया बैलेंस। यहाँ पर आने के बाद आपको देख सकते हैं कि यहाँ पर बैलेंस है, बैलेंस हमारा आ गया, ठीक है। उसके बाद है हमारे को आगे देखो यहाँ पे इस तरह जो ट्रांजेक्शन है जो मेरे दिख रहे हैं, मैंने आपको फुल बढ़ा करके दिखा दिया यहाँ पे, ये देखो तैंतालीस तेरह रुपये वो जो भी इसकी ऑर्डर I D है, रेफरेंस I D जो भी है इसकी मैंने आपको दिखा दिया। उसके बाद क्या होता है कि इसकी जो भी थर्ड लाइन पर क्लिक करके उसके बाद वो ऑर्डर ऑर्डर में ट्रांजेक्शन दिखती है और रिपोर्ट में पेमेंट में जाने के बाद आपको जो भी सेटलमेंट के जो भी इसके अंदर जो प्रोसेस होता है वो दिखता है आपको। और इस तरह आपको दीजिएगा यहाँ पे पेमेंट रिक्वेस्ट का बटन होता है और नेक्स्ट जो भी मतलब पहला पेमेंट मतलब आपके कौन सा बैंक के अंदर गया है वो आपको यहाँ पे दिखता है। देखो यहाँ पे चार हज़ार दो सौ नब्बे रुपये मैंने पहले इससे पहले ट्रांजेक्शन की हुई, तो वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और अभी का ट्रांजेक्शन वो आपको यहाँ पे दिखेगा रिक्वेस्ट पेमेंट पे। और यहाँ पे थोड़ी देर थोड़ी देर में यहाँ पे पेमेंट है वो जो भी हम इस पे क्यू आर कोड पे सेंड करेंगे वो पे यहाँ पे दिखने लग जाएगा पेमेंट रिक्वेस्ट बटन के अंदर। और यह पेमेंट है जो पहले फर्स्ट पेमेंट होता है वो तीन से फाइव वर्किंग डेज लगाता है, क्योंकि बैंक हम बैंक ऐड करते हैं तो उस बैंक है बैंक का जो भी टाइमिंग है वो लगता है, यानी तीन से फाइव वर्किंग डेज बोलता है, लेकिन वो दो दिन के अंदर ही सेटअप हो मतलब हो जाता है अपना। दो दिन के बाद पेमेंट रिक्वेस्ट का बटन हम क्लिक कर सकते हैं और अपने बैंक के अंदर बैलेंस भी आ जाता है। और बैलेंस मेरा अभी का भी आया हुआ अभी पे मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। और यहाँ पर देख सकते हैं कि जो भी मतलब इस तरह ट्रांजेक्शन वो एडजस्ट भी कर सकते हैं। और यहाँ पे ग्राफ भी होता है इसका, और इस तरह से के अंदर आपको हमारे को ग्राफ भी दिखता है। देख सकते हैं कि जो भी पचहत्तर रुपये का एक्सप्रेस के अंदर चार्जेस के अंदर चला गया है और बाकी जो बचा है हमारा बैलेंस है वो हमारे बैंक के अंदर आ जाएगा चार हज़ार तीन सौ अड़तीस रुपये पॉइंट फोर्टी एट पैसा जो भी है हमारा ऑटोमेटिक बैंक के अंदर आ जाता है, या फिर हमारे को चौबीस घंटे के अंदर रिक्वेस्ट लगा सकते हैं हम ऑटोमेटिक। और या फिर हम मतलब पहला सेटलमेंट तीन से फाइव वर्किंग डेज लगेगा, उसके बाद जो भी नेक्स्ट सेटलमेंट होगा वो हमारे चौबीस घंटे के अंदर एक बार मिलेगा। और लिमिट के इसके अंदर कोई लिमिट तो है नहीं, इसके अंदर जितना चाहे उतना कर सकते हैं पहला सेटलमेंट बैंक के अंदर आने के बाद। तो तो जैसे मेरा यहाँ पे बैलेंस आया मतलब पे, पे, पेमेंट के अंदर पेमेंट के अंदर बैलेंस आने के बाद मतलब हमारा ऑटोमेटिक बैलेंस है वो हमारा कट गया, यानी बैंक के अंदर जाने के लिए। यहाँ पे देख सकते हैं कि जो भी मेरा बैलेंस है उसके अंदर मेरे पास एक मेल भी आया हुआ है और ये हमारा मेल है। और इसके अंदर आप देख सकते हैं कि जो भी ये देख सकते हैं आपकी three to five working days के अंदर अंदर आ जाएगा और ये हमारे तीस मिनट के अंदर लगभग बैंक के अंदर भी आ जाता है चार हज़ार तीन सौ अड़तीस पॉइंट फोर्टी एट पैसा। वो भी अब आप देख सकते और थोड़ी देर में मेरे पास इसका बैलेंस भी आ गया है। देखो यहाँ पे चौदह मिनट पहले ही मेल भी आया था और एक अभी चौदह पंद्रह मिनट बाद के अंदर मेरा बैलेंस भी आ गया इसके अंदर बैंक के अंदर। इस तरह आप अमेजोन बैंक के अंदर आ गया है। तो ये देखो मेरा बैंक के अंदर चार हज़ार तीन सौ अड़तीस रुपये जो भी बैलेंस था वो यहाँ पे आ गया है। और ये बैलेंस मैंने आपको अमेजोन पे से निकाल के बताया है, तो आपने देखा। और ये देखो जो भी है इसका चार हज़ार तीन सौ अड़तीस पॉइंट फोर्टी एट पैसा है जो भी मेरे बैंक के अंदर आ गया है। तो इस तरह तो इस तरह आप Amazon Pay To Bank कर सकते हैं। और इसके लिए आपको क्यू आर कोड का चार्जेस है वो आपको सौ रुपये लगेगा और सौ रुपये हमारे को पे करना रहेगा क्यू आर कोड के चार्जेस का, और आपको कुछ नहीं लगेगा। और आपसे अमेजोन यू पी I D ली जाती है और आपका अमेजोन क्यू आर कोड है वो आपको दे दिया जाता है। और इसके अंदर बैंक अकाउंट है वो इस तरह लगता है, देखो ऐड पेमेंट मेथड के अंदर इस तरह यहाँ पे इस तरह बैंक यहाँ पे ऐड पेमेंट डिपॉजिट मेथड पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे बैंक अकाउंट जो ऐड पेमेंट मेथड लग जाएगा, वो भी बैंक अकाउंट अपना लग जाएगा इसके अंदर।
तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और आपको ये क्यूआर कोड बनाना है तो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर इसकी लिंक है, कृपया विजिट जरूर करें और हम आपका क्यूआर कोड सेटअप करके दे देंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और डिस्क्रिप्शन के अंदर हमारे व्हाट्सअप नंबर है, उससे कॉन्टैक्ट जरूर कर लेना। ओके, धन्यवाद। मिलते हैं कुछ नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।